हेलो फ्रेंड्स, आज हम HOME SCIENCE का टॉपिक उत्सर्जन तंत्र कंप्लीट करेंगे। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखें, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे मेरे चैनल की सारी अपडेट आपको मिलती रहे। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक उत्सर्जन तंत्र। यहाँ पे देखते हैं उत्सर्जन क्या है या उत्सर्जन किसे कहते हैं। प्राणियों की वह कार्य विधि जिसके द्वारा वह अपशिष्ट तथा विशेष पदार्थों को शरीर से बाहर निकालते हैं उसे ही उत्सर्जन जो है कहते हैं या कहलाती है यह क्रिया। जो अंग उत्सर्जी या अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने में सहयोग करते हैं वे अंग क्या कहलाते हैं, वे उत्सर्जी अंग कहलाते हैं। तथा उत्सर्जन तंत्र किसे कहते हैं, शरीर के उत्सर्जी अंग व उनके द्वारा की गई उत्सर्जन की प्रक्रिया जिस तंत्र के अंतर्गत आती है उसे ही उत्सर्जन तंत्र कहते हैं। मनुष्य के उत्सर्जी अंग शरीर के अपशिष्ट पदार्थों को मल मूत्र के रूप में निष्कासित करने वाले अंग जो हैं वो निम्नलिखित हैं। पहला है सहायक उत्सर्जी अंग होते हैं और दूसरा जो है मुख्य उत्सर्जी अंग होते हैं। तो सहायक उत्सर्जी अंग में हम क्या क्या होता है, इसमें यकृत है और दूसरा फेफड़ा है, तीसरा जो है त्वचा है। यकृत यकृत उत्सर्जन में भी सहायक है या पित्त वर्णक कोलेस्ट्रॉल व कुछ ड्रग्स तथा स्टेरॉयड हार्मोन्स के उत्पाद व कुछ विटामिनों के उत्सर्जन में ये सहायक होता है यकृत। ये पदार्थ पित्त के द्वारा आंत तक जाते हैं तथा मल के साथ गुदा से उत्सर्जित हो जाते हैं। सेकंड है फेफड़े या निःश्वसन क्रिया के द्वारा सी ओ टू तथा वाष्प के रूप में परिवर्तित जल को शरीर से निकालते हैं। थर्ड है त्वचा या कार्बन डाइऑक्साइड, लवण व यूरिया को पसीने के रूप में शरीर से निष्कासित करते हैं। सहायक उत्सर्जी अंग में यकृत, फेफड़े व त्वचा आएंगे और जो मुख्य उत्सर्जी अंग है उसमें आएगा बड़ी आंत तथा गुदा। सेकंड है मूत्र तंत्र। बड़ी आंत तथा गुदा या मलाशय में एकत्रित अपचित भोजन को मल के रूप में शरीर से बाहर निकालते हैं। सेकंड है मूत्र तंत्र। इसमें दो वृक्क या किडनीज जो है होती हैं, दो मूत्र वाहिनियां, एक मूत्राशय तथा मूत्रमार्ग सम्मिलित होते हैं। इसके बाद है मनुष्य के वृक्क की संरचना, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आपके एग्जाम में यहाँ पर यहाँ से क्वेश्चन आते हैं कि कॉर्टेक्स क्या होता है, कॉर्टेक्स क्या है। तो वृक्क की अनुदैर्ध्य काट में दो स्पष्ट क्षेत्र दिखाई देते हैं। बाहरी जो हल्का भूरा ठोस भाग होता है वो कॉर्टेक्स कहलाता है तथा जो भीतरी खोखला कीपाकार भाग होता है वो मेडुला या मज्जा कहलाता है। यही भाग संकीर्ण होकर मूत्र नलिका जो है बनाता है। तो एग्जाम में आता है कॉर्टेक्स किसे कहते हैं या मेडुला कौन सा भाग होता है, ये पूछा जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि नेफ्रॉन या वृक्क नलिकाएं किसे कहते हैं। तो प्रत्येक वृक्क में असंख्य लंबी व कुंडलित नलिका नलिकाएं जो है होती हैं, जिन्हें क्या कहते हैं, वृक्क नलिकाएं या नेफ्रॉन कहते हैं। और नेफ्रॉन के कितने भाग होते हैं, इनके दो भाग होते हैं। पहला होता है वोमेन संपुट और दूसरा जो होता है कुंडलित नलिकाकार भाग, या इसे कहेंगे कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब, कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबल। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि केशिका गुच्छ किसे कहते हैं या ग्ले जो है मेरुलस किसे कहते हैं। तो यह प्याले के आकार का ग्रंथिल भाग है। इस संपुट की गुहिका में वृक्क में आई धमनियों का जाल होता है, जिसे जो है केशिका गुच्छ कहते हैं। इसमें आने वाली धमनी चौड़ी होती है और वे कोशिका गुच्छ बनाती है। इससे निकलने वाली जो धमनी होती है वो पतली होती है। इसके कारण इसे केशिका गुच्छ में रक्त का दाब जो है अधिक होता है। सेकंड है कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबल। वोमेन संपुट से निकलने वाली वृक्क नलिका का ऊपरी भाग जो है वो कुंडलित होता है तथा निचला जो भाग है वो यू आकार का होता है। इसे हेनले का लूप भी कहते हैं। यू नलिका का दूसरा सिरा संग्रह नलिका में खुलता है। केशिका गुच्छ से निकलने वाली छोटी छोटी सिराएं आपस में मिलकर वृक्कीय सिरा बना लेती हैं। मूत्र का संगठन, मूत्र समानता अम्लीय होता है जो पीले रंग का होता है। इसमें अधिकांश मात्रा में जल, शेष यूरिया, यूरिक अम्ल व कार्बोनेट तथा विभिन्न लवण जो है होते हैं। इनका समानता अनुपात निम्नलिखित है। जल कितना होता है, 9.56% जल होता है। यूरिया जो है 2.0 परसेंटेज यूरिया होता है। लवण जो है 0.6% लवण होता है व अन्य रस जो है 0.8% होते हैं। सामान्य वयस्क व्यक्ति प्रतिदिन लगभग 1.4 लीटर मूत्र का त्याग करता है। तो एग्जाम में ये पूछा जाता है ये क्वेश्चन। फिर है सेकंड पूछा जाता है, मानव शरीर में लगभग 45 लीटर जल, लगभग 70% जो भाग होता है वो जल का होता है। तो पहला क्वेश्चन ये हो जाएगा कि यूरिन का त्याग जो है कितना करता है, तो 1.4 लीटर। और फिर है जो है कितना भाग जो है शरीर का जो है जल से बना है, तो 70% जो भाग है मानव शरीर का जो है वो जल से बना है। वृक्क के कार्य या किडनी के फंक्शन या शरीर में जल संतुलन की क्रिया को नियंत्रित करता है। इसका कार्य रुधिर प्लाज्मा के विभिन्न घटकों तथा उनकी मात्रा को नियंत्रित करना व उन पर संतुलन बनाए रखना होता है। तथा ये अपशिष्ट व विषैले पदार्थ जैसे यूरिया है, यूरिक अम्ल व लवण आदि को शरीर से ये बाहर निकालता है। इसके नेक्स्ट वीडियो में इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। तो आप वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे मेरे चैनल की सारी अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you.